Hello dear students, you are welcome to Primary Education Point. Today we will read lesson 22 from your general knowledge. Stay healthy, stay healthy. चलिए आज हम आपकी सामान्य ज्ञान से लेसन 22 कर रहे हैं, जिसका शीर्षक है स्टे हेल्दी, स्वस्थ स्वस्थ रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे। चलिए हम स्वस्थ रहने के लिए क्या क्या करते हैं वो इसके अंदर हम क्या करेंगे, पढ़ेंगे। ठीक है, देखिए सबसे पहले यहाँ पर क्या लिखा गया है। सबसे पहले लिखा गया है health is wealth, health is wealth यानी स्वास्थ्य ही क्या है, धन है। यानी स्वास्थ्य ही क्या है कि धन है। यानी हम स्वस्थ रहेंगे तभी हम क्या क्या रहेंगे, खुश रहेंगे, वही हमारे लिए क्या है, धन के समान है। To be healthy we should follow some ways, यानी हमें स्वस्थ रहने के लिए क्या करना पड़ता है, कुछ तरीके अपनाने पड़ते हैं। स्वस्थ रहने के लिए हमें क्या है, अपने अपने रूल रेगुलेशन बनाने पड़ते हैं कि मैं कब क्या करूँगा, कब सुबह उठकर मैं बाहर जॉगिंग के लिए जाऊँगा, वॉकिंग के लिए जाऊँगा और कब मैंने एक्सरसाइज करनी है। यही इसमें बताया गया है कि हमें क्या खा करके, क्या कर करके हमें हम स्वस्थ रह सकते हैं। चलिए इसमें सबसे पहले दिया हुआ है, फर्स्ट पॉइंट है इसी के अंदर। फर्स्ट पॉइंट में क्या है, this help remove toxin from the body, this help remove toxin from the body. देखो अब drinking this when it is not clean, यहाँ पर नाम नहीं दिया गया है, हम किसके बारे में जिक्र कर रहे हैं। हमें इस स्टेटमेंट को पढ़कर ये बताना कि हम किसके विषय, किस विषय में जिक्र कर रहे हैं। अब देखो this help remove toxin from the body, drinking this when it is not clean causes many disease like typhoid and jaundice. ठीक है, अब देखो not clean, अब not clean क्या होता है। अब देखो ड्रिंकिंग भी आ गया, अब ड्रिंकिंग से आप समझ ही गए होंगे आप क्या ड्रिंकिंग करते हो, वाटर ड्रिंकिंग करते हो। ठीक है, यानी आप पानी पीते हो। कैसा पियोगे आप पानी को, बिल्कुल साफ सुथरा पानी पियोगे, जो पानी बिल्कुल स्वच्छ होगा हम उसी को पियेंगे। ठीक है, अब देखो यहाँ पर ये देखो फर्स्ट पॉइंट में ये क्या कर रहा है, ये वाटर ड्रिंकिंग कर रहा है। आप समझ गए, आप जब पानी पीते हो, जितना आप साफ सुथरा पानी पियोगे उसके पीने से क्या होता है, हमारी बॉडी से टॉक्सिन निकलते हैं, और टॉक्सिन निकलते हैं तो उससे क्या है, कई बार आप देखते हो गर्मियों में पसीना आता है, बहुत अधिक पसीना आता है, तो आप पानी भी बहुत अधिक पीते हो। ठीक है, जिससे क्या होता है, हमारे शरीर, हमारी बॉडी से जो टॉक्सिन है वो बाहर आते रहते हैं। और आप सर्दियों में क्या करते हो, सर्दियों में क्या करते हो, आप पानी बहुत कम पीते हो, जिसके कारण क्या होता है, हमारे शरीर से टॉक्सिन बाहर नहीं निकल पाते हैं और हमें बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं, जैसे दाद, खाज, खुजली या फिर एलर्जी वगैरह हो जाती है। और जो अंदर जाने से हो रही है, जो हम अगर साफ पानी नहीं पी रहे हैं उसके कारण हमें क्या हो रहा है, टाइफाइड। क्या हो रहा है, टाइफाइड, मोती झारा। ठीक है, एक ऐसा बैक्टीरिया होता है जो पानी में होता है, किसमें होता है, जो पानी में होता है, यानी जो हम गंदा पानी पीते हैं उसके माध्यम से हमारे अंदर चला जाता है, जिसे बोलते हैं हम साल्मोन टाइफी बैक्टीरिया, ठीक है। उसके माध्यम से हमारे अंदर चला जाता है और हमें किससे ग्रस्त कर लेता है, मोती झारा हमें हो जाता है। या फिर आपने पीलिया भी सुना होगा, हमारी पूरी त्वचा क्या हो जाती है, येलो कलर की हो जाती है। तो यहाँ पर किसका जिक्र कर रहा है, यहाँ पर जिक्र कर रहा है क्लीन वाटर का, ठीक है। तो इसमें आपने क्या करना है, यहाँ पर लिखना है, अपनी बुक के अंदर यहाँ पर लिखना है, या फिर आप कॉपी में भी इसको लिख सकते हैं। तो यहाँ पर क्या आएगा, ड्रिंकिंग क्लीन वाटर, ठीक है। आप यहाँ पर क्या लिखोगे, drinking, D R I N K I N G, drinking clean, C L E A N, clean water, ठीक है। इसमें क्या आएगा, ड्रिंकिंग क्लीन वाटर, यानी हम साफ सुथरा जल पी करके क्या कर सकते हैं, अपने शरीर को स्वस्थ रख सकते हैं। उसके बाद चलिए आगे हमारा नेक्स्ट पॉइंट है। नेक्स्ट पॉइंट में क्या है, देखो अब ये क्या खा रही है यहाँ पर, वाटर वाटरमेलन खा रही है, ठीक है, यानी तरबूज खा रही है। इसमें देखो आप, इसमें क्या है, इसमें देखो आप, this help us to get important nutrients and fibres necessary for the body, यानी अब देखो to work properly and become healthy. अब ये किसी के बारे में जिक्र कर रहा है कि क्या खाने से हमारे अंदर क्या होता है, जो न्यूट्रिएंट्स एंड फाइबर्स मिलते हैं, ठीक है, हमारी बॉडी उससे क्या मिलती है, न्यूट्रिएंट्स। न्यूट्रिएंट्स आपने सुना होगा, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, मिनरल्स, विटामिन्स, ठीक है, वाटर, फाइबर्स, ये सभी क्या है, ये न्यूट्रिएंट्स हैं। क्या है ये, न्यूट्रिएंट्स हैं। किससे मिलते हैं हमें ये, जो हम खाना खा रहे हैं। आप अपनी दिनचर्या में क्या कर रहे हो, आप अपनी दिनचर्या में क्या कर रहे हो, वेजिटेबल्स खा रहे हो, फ्रूट्स खा रहे हो, मिल्क पी रहे हो, ठीक है, और साफ और स्वच्छ जल पी रहे हो, ठीक है। अब देखो यहाँ पर यही बात देखिए, this help us to get important nutrients, जिससे हमें क्या मिलते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं and fibres necessary for the body, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़रूरी हैं। To work properly and become healthy, यानी हमारे शरीर को अच्छी तरह से कार्य करने के लिए और स्वस्थ रहने के लिए जिनकी हमें आवश्यकता है। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, इसके लिए हमें फ्रूट खाने चाहिए, ठीक है। तो इसमें क्या आ जाएगा, eating, E A T I N G, ठीक है, E A T I N G, eating fruits, F R U I T S, eating fruits. उसके बाद देखो आप, उसके बाद क्या आएगा, उसके बाद आएगा, उसके बाद हमारा थर्ड पॉइंट है। थर्ड पॉइंट में क्या है, doing this after using The washroom and before and after taking the meals help helps prevent disease. ठीक है, अब देखो डूइंग this after, अब हमें क्या करना है ये तो हमें बता नहीं रहा है, यही तो हमें इसमें क्या करना है बताना है, और कहाँ लिखना है, यहाँ पर लिखना है। यहाँ पर देखो ये क्या कर रही है, ये हैंड वॉश कर रही है, क्या कर रही है ये, क्या कर रही है ये हैंड वॉश कर रही है, हाथों को अच्छी तरह से धो रही है। ठीक है, अब देखो इसमें क्या बताया गया है, इसमें यही बताया गया है doing this after using the washroom, यानी वॉशरूम से आने के बाद, एंड बिफोर एंड आफ्टर, खाना खाने से पहले, भोजन करने से पहले और भोजन करने के बाद हमें क्या करना चाहिए, बीमारियों से बचने के लिए अच्छी तरह से हमें अपने हैंड वॉश करने चाहिए। तो इसमें क्या आएगा, वॉशिंग, इसमें क्या आएगा, washing hand, W S H I N G H A N D S, यानी वॉशिंग हैंड्स, हमें अपने हाथों की सफाई अच्छी तरह से करनी चाहिए। चलिए आगे फोर्थ पॉइंट है। फोर्थ पॉइंट में देखो आप, this keeps our mind free from worries and makes us happy and healthy. अब देखो यहाँ पर आपको एक बच्चा दिखा रहा हूँ, ये देखो, ये आप देख रहे होंगे इसके चेहरे पे क्या है, बिल्कुल स्माइल है, क्या है, स्माइल है, बहुत ही खुश है ये। ठीक है, ऐसे ही आप देखते हो कक्षा में बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो हमेशा मुस्कुराते रहते हैं, और ऐसे ही बच्चे हमेशा क्या है, हमेशा स्वस्थ रहते हैं। अब देखो यहाँ पर क्या है, this keeps us our mind free, ये क्या करता है हमारे शरीर को बिल्कुल ही, हमारा जो मस्तिष्क होता है, हमारा जो माइंड होता है उसको बिल्कुल फ्री रखता है, फ्रॉम वरीज, किससे, जो चिंताएं होती है हमें उनसे दूर रखता है, and makes us happy and healthy, और हमें क्या करता है, हमेशा खुश रखता है और हमें स्वस्थ रखता है। तो इसमें क्या आएगा, इसमें आएगा नो स्ट्रेस, यानी हमें क्या करना है, बिल्कुल स्ट्रेस नहीं लेना है। फोर्थ में क्या आएगा, no stress, S T R E double S, no stress, यानी हमें बिल्कुल भी तनाव में नहीं रहना है, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। अब आप घर पे ये सोचते होंगे पता नहीं हमारे स्कूल कब खुलेंगे, कुछ बच्चे जाने लगे हैं, हम कब जाएंगे, घर पे पढ़ाई में मन नहीं लगता। तो आपने बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना। जब स्कूल खुले बिल्कुल फ्री माइंड से आपको स्कूल में आना है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट पॉइंट में क्या है, आप देख रहे हो ये क्या कर रही है, ये छोटी बच्ची है, ये गुड़िया है, ये क्या कर रही है, स्लीपिंग, यानी सो रही है, रेस्ट कर रही है। आप भी ऐसा ही करते होगे। आगे देखना, अब देखो ये क्या है, it relaxes the mind and body and help us become alert, यानी जो हम ये क्या करते हैं, ये हमें क्या रखता है, it's relaxes, हमें हमारा जो माइंड होता है, हमारा जो मस्तिष्क होता है उसको क्या रखता है, बिल्कुल क्या करता है, रिलैक्स मिलता है, यानी उसको आराम मिलता है, उसको बिल्कुल शांत रखता है। And help us to become alert, और हमें अलर्ट रखता है। अब आप एक बात बताओ, अगर आप अच्छी तरह से नींद नहीं लोगे तो आप क्या हो जाओगे, चिड़चिड़े हो जाओगे, कुछ भी करने का आपका मन नहीं करेगा और नहीं ही आप अच्छी तरह से चल फिर पाओगे और नहीं ही आप अच्छी तरह से कार्य कर पाओगे। तो इसलिए हमें समय पर क्या करना चाहिए, रेस्ट करना चाहिए। तो इसमें क्या आएगा, taking rest, T A C K I N G, taking rest, यानी हमें समय समय पर क्या करना चाहिए, रेस्ट करना चाहिए। समय समय पर हमें क्या करना चाहिए, समय समय पर रेस्ट करना चाहिए। सॉरी, यहाँ टेकिंग में ये सी नहीं आएगा, यहाँ पर T A C K I, T A K I N G R E S T. तो प्यारे बच्चों, आपको वीडियो कैसी लगी? यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उसको उस पर टच कर दीजिए, यानी उसको दबा दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।